नमस्ते बच्चों, आज हम एक पाठ पढ़ेंगे महिला वैज्ञानिक। ये पाठ एक जीवनी है और ये जीवनी आधारित है कमला सोहनी नाम के वैज्ञानिक की। ये प्रथम महिला वैज्ञानिक थी जिनकी जीवनी हम पढ़ेंगे आज। और ये पाठ मैंने लिया है मिहिर हिंदी पाठमाला नामक हिंदी की पुस्तक से कक्षा सात की। तो चलिए हम पढ़ते हैं कमला सोहनी के बारे में। तो कमला सोहनी एक शांत स्वभाव की विनीत महिला थी। विनीत मतलब बहुत ही हम्बल और पोलाइट लेडी थी। वे बहुत कम बोलती थी, बहुत वो शांत रहती थी, रिजर्व नेचर की थी। उन्हें देखकर ऐसा लगता था कि उनकी जीवन धारा भी उन्हीं की तरह शांत और सरल होगी। मतलब उनके नेचर स्वभाव को देखकर लगता था कि उनकी लाइफ ना बहुत ही सुकून भरी और शांत है, बहुत पीसफुल है, लेकिन ऐसा नहीं था। उनके लक्ष्य प्राप्ति के मार्ग में कई कठिनाइयाँ आई। लक्ष्य मतलब उनका जो एम्बिशन था, टारगेट था, उसको पाने के लिए उनके जो रास्ते में, उनके मार्ग में, उनके वे में बहुत सारी कठिनाइयाँ मीन्स डिफ़िकल्टीज आई। महिला वैज्ञानिक के नाम से प्रसिद्ध होने के पूर्व पूरे परिवार का समर्थन प्राप्त होने पर भी उन्हें अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। मतलब वो महिला वैज्ञानिक बनने से पहले उन्हें बहुत सी डिफ़िकल्टीज़ का सामना करना पड़ा, तब जाकर के वो महिला वैज्ञानिक बन सकी। इसके बाद बालिका कमला भागवत बहुत मोटी थी। उनका जो नाम था, छोटी बालिका थी वो, मतलब एक गर्ल थी, लड़की थी, जब उन्होंने अपना अध्ययन चालू किया तो कमला भागवत उनका नाम था पहले। वो बहुत ही मोटी यानी कि बहुत ही हेल्दी थी। उनके चाचा यानी कि अंकल जो थे, उनके फादर के ब्रदर मीन्स चाचा, जो एक सुप्रसिद्ध रसायन शास्त्री थे, मतलब एक बहुत ही पॉपुलर केमिस्ट थे, रसायन शास्त्र यानी केमिस्ट्री के वैज्ञानिक। वो भी बहुत मोटे थे। कमला ने सोच लिया था कि वे भी अपने मोटे चाचा की तरह रसायन शास्त्री बनेंगी। कमला ने भागवत जो थी वो भी बहुत हेल्दी मोटी थी, इसलिए उनके चाचा जो अंकल थे वो भी बहुत हेल्दी थे और वो उन्होंने सोचा था कि मैं भी अपने चाचा के जैसे ही एक केमिस्ट्री की साइंटिस्ट बनूँगी, केमिस्ट बनूँगी। उनके पिता जो थे उनका नाम था नारायण भागवत और उनके भाई माधव राव भी बहुत प्रसिद्ध रसायन शास्त्री थे। वे दोनों विज्ञान संस्थान बेंगलुरु के पहले बैच के विद्यार्थी थे।
तो जो उनके पिता थे, उनका नाम था नारायण भागवत और उनके भाई का नाम था माधव राव। वो भी बहुत ही प्रसिद्ध केमिस्ट्री के साइंटिस्ट थे और वो बेंगलुरु के जो फ़र्स्ट बैच था वैज्ञानिकों का, उसके विद्यार्थी यानी स्टूडेंट थे। कमला ने मुंबई यूनिवर्सिटी से विज्ञान में स्नातक में प्रथम स्थान प्राप्त किया। मतलब कमला जो थी वो मुंबई यूनिवर्सिटी में जो साइंस में स्नातक मतलब ग्रेजुएशन के एग्ज़ाम में सबसे पहला स्थान यानी फ़र्स्ट पोजीशन उन्होंने प्राप्त किया। तब उन्होंने टाटा टाटा विज्ञान संस्थान से अनुसंधान कार्य प्रारंभ करने की ठानी। उसके बाद स्नातक यानी ग्रेजुएशन के बाद उन्होंने सोचा कि टाटा जो साइंस का इंस्टीट्यूट है, वहाँ से वो रिसर्च का काम करेंगी। उन्होंने प्रवे मतलब वहाँ प्रवेश मिलना जो था सरल नहीं था, बहुत ही कठिन था। उसका क्या कारण था कि उनका महिला होना, क्योंकि पहले जो है महिलाओं को हायर एजुकेशन की छूट इतनी नहीं दी जाती थी, इसलिए उन्हें बहुत डिफ़िकल्टी का सामना करना पड़ा। नोबल पुरस्कार विजेता sir C V Raman, Nobel पुरस्कार के जो विनर थे सी वी रमन साइंटिस्ट थे, उस समय जो है वो संस्थान के निर्देशक यानी डायरेक्टर थे। टाटा विज्ञान संस्थान जो है अनुसंधान, वहाँ के ये निर्देशक थे डॉक्टर सी वी रमन। उनका विचार था, उनकी ऐसी सोच थी कि महिला वैज्ञानिक अनुसंधान कार्य के योग्य नहीं हो सकती। फिर बेंगलुरु के Indian Institute of Science, Bengaluru के इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस जो उन दिनों टाटा इंस्टीट्यूट कहलाता था, जो बेंगलुरु में इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस है, उस समय उसका नाम था टाटा इंस्टीट्यूट, में लिंग के आधार पर हुए इस भेदभाव को कमला किसी तरह भी पचा ना पाई। लिंग मतलब जेंडर के आधार पर, जैसे मेल फीमेल के बेस पर वहाँ एडमिशन दिया जाता था और लेडीज़ों को कोई भी चांस नहीं मिलता था वहाँ पढ़ने का, तो उसका जो भेदभाव था उसको कमला नेहरू को पसंद नहीं आया। महात्मा गांधी के पद चिन्हों पर चलने वाली कमला वर्ष 1933 में निर्देशक महोदय महोदय के कार्यालय के बाहर सत्याग्रह पर बैठ गई। मतलब जो कमला जी थी वो फुटप्रिंट पर चलती थी किसके? महात्मा गांधी के। महात्मा गांधी के पद चिन्हों पर चलती थी, उनके बताए हुए सिद्धांतों पर। तो कमला नेहरू 1933 में जो निर्देशक थे सी वी रमन वहाँ के डायरेक्टर, उनके कार्यालय ने ऑफिस के बाहर सत्याग्रह पर बैठ गई। सत्याग्रह मतलब एक अपना विरोध प्रदर्शन के लिए वो वहाँ पर बैठ गई अपनी मांग को रखने के लिए। प्रोफेसर रमन ने उन्हें इस शर्त पर दाखिला दिया कि वे एक साल तक काम करें।
फिर इस तरह से प्रोफेसर जो सी वी रमन थे, उन्होंने कमला नेहरू को एक कंडीशन पर वहाँ पे एडमिशन दे दिया कि वो वहाँ पर एक साल तक काम करेंगी और निर्देशक महोदय जो थे वहाँ के डायरेक्टर, उनको अगर वो सेटिस्फाई हैं तभी वो आगे और काम कर सकेंगी, काम करने की पहचान होगी। उनसे कहा गया कि वे अपने सहपाठियों का ध्यान ना बटाएँ, यानी जो उनके जो और सहकर्मी थे या रिसर्च फेलो थे वहाँ पर उनको अट्रैक्ट ना करें या उनका माइंड डाइवर्ट ना करें, यानी ध्यान ना बटाएँ। कमला ने हर शर्त स्वीकार कर ली, हर कंडीशन को वो एक्सेप्ट कर ली। पर लेकिन सोचो जरा, थिंक अबाउट दिस कि इस अपमान को वे कैसे पचा पाई होंगी, कितनी बड़ी इंसल्ट थी, कितनी योग्य होने के बाद भी कमला जी को इन सब परिस्थितियों से होकर गुजरना पड़ रहा था। किसी तरह पहली कठिनाई तो उन्होंने पार कर ली। पहली जो शर्त थी वो उन्होंने एक साल की पार कर ली। फिर एक वर्ष तक कमला के कार्य का भली भांति निरीक्षण, यानी कि वो उसका ऑब्जर्व करते रहे वहाँ के डायरेक्टर। करने के बाद प्रोफेसर रमन जो है उनकी जो सच्चाई, ऑनेस्टी थी, ईमानदारी, लगन और विषय निर्णय के चुनाव के बारे में पूरी तरह से संतुष्ट हो गए। जब वहाँ के जो सी वी रमन डायरेक्टर थे वो जब सेटिस्फाई हो गए हर तरह से, उनकी हर कंडीशन को उन्होंने देखा, तो फिर उन्होंने यूनिवर्सिटी में अपना शोध पत्र प्रस्तुत किया और एमएससी की डिग्री प्राप्त की। फिर वे ब्रिटेन के कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की अनुसंधानशाला में कार्य करने लगी, मतलब कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की जो लेबोरेटरी थी वहाँ पर काम करने लगी, जहाँ पे डॉक्टर डेरिक रिच्टर ने, डॉक्टर डेरिक रिच्टर के साथ उन्होंने काम किया, उनकी प्रयोगशाला में स्थान दिया उन्होंने, और वे दिन में काम करती थी और फिर उसी लैब में रात को डॉक्टर डेरिक अपना रिसर्च का काम करते थे। फिर वे डॉक्टर रॉबिन हिल, उसके बाद उन्होंने क्या किया, फिर वे डॉक्टर रॉबिन हिल जो कि इसी क्षेत्र में, इसी फील्ड में पौधे, पौधे टिश्यूओं पर खोज कर रहे थे, इन्हें प्लांट के जो टिश्यूज़ और सेल होते हैं उस पर काम कर रहे थे डॉक्टर रॉबिन हिल, उसके साथ काम करने लगी। फिर यहाँ पर आलूओं का परीक्षण करते हैं, आलूओं पर रिसर्च किया और उन्होंने पता लगाया कि पौधे के हर एक सेल में, उसके भीतर एक, एक सेल के अंदर एंजाइम होता है जिसका नाम है साइटोक्रोम सी। क्या नाम है आलू के अंदर जो एंजाइम होता है? साइटोक्रोम सी, जिससे सभी पौधों के सेलों का ऑक्सीकरण होता है। केवल आलू ही नहीं, सभी वनस्पतियों के भीतर के विषय में यह एक मौलिक खोज थी, मतलब एक फंडामेंटल रिसर्च थी सारे जो बॉटनिकल फील्ड के जो वनस्पतियाँ यानी प्लांट्स हैं उन सब के उसमें। फिर कमला जी ने अपना यह शोध प्रबंध, जिसमें कि पौधों के ऑक्सीकरण, कमला जी ने अपना यह शोध प्रबंध जिसमें पौधों को ऑक्सीजन पहुंचाना, पहुँचाने वाले जो सेल हैं उसका वर्णन था, उस पर पीएचडी के लिए कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में भेज दिया। अपना रिसर्च पेपर उन्होंने पीएचडी के लिए कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में भेज दिया। उनकी यह पीएचडी अनेक रूपों में महत्वपूर्ण थी। यह शोध और यानी कि रिसर्च, उनका इसका लेखन केवल चौदह महीनों में ही काम, उससे भी फोर्टीन मंथ से भी कम समय में पूरा कर लिया गया। यह शोध कार्य केवल चालीस टाइप्ड पृष्ठों में था, जबकि अन्य अनुसंधान कार्यों की प्रस्तुति तो हजारों पृष्ठों पर थी। तो थी। इसके बाद सबसे बड़ी बात यह थी कि कमला जी पहली भारतीय महिला थी जिन्हें कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में पीएचडी की डिग्री प्रदान की गई। कमला जी वे पहली भारतीय वैज्ञानिक महिला थी जिन्हें कि कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में पीएचडी की डिग्री प्राप्त हुई। कमला जी भारत लौटने को उत्सुक थी। उनके भारत आने पर 1939, उन्नीस सौ उनतालीस में वे दिल्ली के लेडी हार्डिंग कॉलेज में नए स्थापित किए गए बायोकेमिस्ट्री विभाग विभाग की प्रोफेसर और अध्यक्ष नियुक्त की गई। उन्होंने कई अन्य संस्थानों में भी कार्य किया। कमला जी ने विटामिनों के प्रभाव पर महत्वपूर्ण खोज की। उनका विवाह डॉक्टर उनका विवाह श्री एम वी सोहनी से हुआ और वे कमला भागवत से कमला सोहनी बन गई, क्योंकि विवाह के पूर्व उनका नाम कमला भागवत था और एम वी सोहनी से विवाह यानी मैरिज होने के बाद वो कमला सोहनी बन गई। इसके बाद वे मुंबई चली गई। यहाँ कमला रॉयल विज्ञान संस्थान में बायोकेमिस्ट्री के प्रोफेसर के पद के लिए चुनी गई। अपने छात्रों के साथ उन्होंने नीरा नीरा यानी दालों और फलियों के साथ साथ धान तथा आटे में प्रोटीन पर खोज प्रारंभ की। उनके सभी अनुसंधान भारतीय समाज की ज़रूरतों पर आधारित थे, जिससे एक स्वस्थ समाज का निर्माण किया जा सके। वास्तव में नीरा पर कार्य करने का सुझाव उन्होंने तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से मिला। नीरा पर काम करने के लिए उन्हें जो प्रेरणा मिली वो किससे? उस समय जो वहाँ के राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उससे उन्होंने प्रेरणा ली।
कमला जी के शिष्यों, कमला जी के शिष्यों में से अनेक जो थे महान वैज्ञानिक बने। जो कमला जी के स्टूडेंट थे उसमें से बहुत सारे लोग बहुत ही फ़ेमस साइंटिस्ट बने। अपने विद्यार्थियों की सहायता से उन्होंने नीरा का प्रयोग आदिवासियों के दुर्बल किशोरों, गर्भवती महिलाओं पर किया, जिससे अद्भुत परिणाम सामने आए, बहुत ही अच्छे चमत्कारिक रिजल्ट मिले। इस कार्य के लिए उन्हें राष्ट्रपति पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। मुंबई के विज्ञान संस्थान में कमला सोहनी को चार वर्ष तक निर्देशक के पद से वंचित रखा गया। अंत में जब वे इस पद पर आसून, आसीन हुई, मतलब वो पद उन्हें मिला, वो पोस्ट मिली, तो उनके प्रथम गाइड डॉक्टर डेरिक रिचटर के शब्द थे। जब उन्हें फ़र्स्ट टाइम वो मुंबई के विज्ञान संस्थान जो रिसर्च कॉलेज था, इंस्टीट्यूट था, वहाँ पर जब उन्हें निर्देशक यानी डायरेक्टर की पोस्ट मिली तो उनके जो पहले गाइड थे कैम्ब्रिज में डॉक्टर डेरिक रिचटर, उन, उन्होंने उनके बारे में लिखा, उनके शब्द थे, कमला ने इतने बड़े विज्ञान संस्थान की पहली महिला निर्देशिका के रूप में इतिहास रचा है। फिर कमला सोहनी के जीवन को जिया, कमला सोहनी जो थी उन्होंने, कमला सोहनी ने जीवन को जिया, खुद उन्होंने जिया, लेकिन कैसे, खूब जिया, लेकिन अपनी शर्तों पर, मतलब कभी भी उन्होंने कंप्रोमाइज़ नहीं किया, अपनी कंडीशन पर ही उन्होंने अपना जीवन जिया। मनपसंद कार्य चुना और सफलता पाई, एक वैज्ञानिक और एक विदुषी शिक्षिका के रूप में। मतलब एक वो वो एक साइंटिस्ट थी, एक बहुत ही सफल या सक्सेसफुल साइंटिस्ट थी और एक विदुषी यानी बहुत ही इंटेलिजेंट विद्वान टीचर भी थी, अध्यापिका थी। जब doctor Satyavati Satyavati Indian Council of Medical Research की पहली महिला अध्यक्ष बनी तो उन्होंने कमला सोहनी और उनके शोध के विषय में पता चला। जब डॉक्टर सत्यवती जो थी, जो Indian Council of Medical Research की पहली महिला अध्यक्ष बनी, तो उन्हें जब कमला सोहनी और उनके रिसर्च के विषय में पता चला तो उन्हें प्रतीत हुआ कि कमला सोहनी को वह प्रतिष्ठा नहीं दी गई जिसकी वे वास्तव में अधिकारिणी थी। मतलब कमला सोहनी को वो प्रतिष्ठा, वो मतलब स्थान उनकी प्रसिद्धि के लिए जित, जिसके लिए वो काबिल थी, जितनी योग्य थी, वह उन्हें नहीं मिली। उस समय कमला जी चौरासी वर्ष की थी। डॉक्टर सत्यवती ने नई दिल्ली में एक भव्य समारोह का आयोजन कर उन्हें सम्मानित करने के लिए आमंत्रित किया। कार्यक्रम के बीच में ही कमला सोहनी अचानक अस्वस्थ हो गई। भाग्य का खेल देखिए, उसी समारोह में कमला सोहनी ने अपनी अंतिम सांस ली। भला कमला जी जैसे कर्मशील व्यक्तित्व का इससे अच्छा अंत क्या हो सकता था? अपने जीवन की उपलब्धियों को चरम सीमा पर पहुंचकर ही उन्होंने अंतिम सांस ली। ये था डॉक्टर कमला की जीवनी। ये जो है, ये वसुमती थुरु ने लिखा है। वसुमती थुरु ने उनकी जीवनी से ये लिया है और ये कहाँ से लिया गया है? लीलावती डॉटर्स नामक ये जो पुस्तक है, उससे लिया गया है ये उनकी जीवनी का एक भाग। तो बहुत ही प्रेरणादायक जीवनी उनकी कहानी है डॉक्टर कमला सोनी की। आप इसे पढ़िए, समझिए और इसमें जो पाठ में आए कुछ कठिन शब्द हैं उसके अर्थ भी मैं बता देती हूँ। तो जैसे सबसे पहला शब्द है कठिनाइयाँ। कठिनाइयाँ का अर्थ होता है मुश्किलें या डिफ़िकल्टी। समर्थन मतलब पुष्टि या सपोर्ट। रसायन शास्त्र मतलब केमिस्ट्री यानी कि रसायन विषय होता है। अनुसंधान कार्य मतलब होता है शोध कार्य यानी कि रिसर्च वर्क। निदेशक यानी किसी संस्था का जो डायरेक्टर होता है। पद चिन्हों पर यानी दिखाया गया मार्ग यानी उसके फुटप्रिंट पर चलना। सत्याग्रह का अर्थ होता है इंसिस्टेंस यानी सत्य की मांग करना, आग्रह करना यानी मांग करना, किस चीज़ की? सत्य की। तो सत्य आग्रह। जीव रसायन मतलब एक बायोकेमिस्ट्री जैसे बोलते हैं। अनुमति मतलब मंजूरी मिलना, परमिशन मिलना, स्वीकृति। मार्ग प्रशस्त होना यानी अवसर मिल जाना यानी अपॉर्चुनिटी मिलना। उपलब्धि का अर्थ होता है अचीवमेंट यानी जो आप प्राप्त करते हैं। अपेक्षा मतलब एक्सपेक्टेशन या उम्मीद। ज्ञानवर्धन मतलब ज्ञान को बढ़ाना, इंक्रीज ऑफ द नॉलेज. तत्पर यानी कि तैयार रहना, रेडी रहना। स्वास्थ्यवर्धक का अर्थ होता है सेहतमंद, हेल्दी। तत्कालीन मतलब उस समय के, ऑफ दैट टाइम यानी उस समय के जो थे तत्कालीन, प्रेजेंट टाइम पे। अधिकारिणी मतलब हकदार, एंटाइटल्ड। कर्मशील का अर्थ होता है परिश्रमी यानी कि हार्ड वर्किंग। व्यक्तित्व, व्यक्तित्व का अर्थ होता है व्यक्ति का रूप, गुण आदि यानी उसकी पर्सनालिटी कैसी है, वो उसका व्यक्तित्व। तो ये थे इस पाठ में आए हुए प्रश्न, वो पाठ, कठिन शब्द। अब इसमें कुछ मुहावरे हैं, चलिए इसे भी पढ़ लेते हैं जिसके अर्थ इस तरह हैं। ध्यान बटाना, ध्यान बटाना मतलब ध्यान दूसरी ओर करना या खींचना, डाइवर्ट करना माइंड। इतिहास रचने का अर्थ है पहली बार कुछ नवीन काम करना यानी कि हिस्टोरिकल काम करना, क्रिएट हिस्ट्री। अंतिम सांस लेना यानी मृत्यु हो जाना।
नीरा, अब नीरा जो है उसका अर्थ होता है ताड़ के पेड़ से निकले निकले जा, ताजे जो फ्रेश मीठे रस को कहते हैं नीरा। एक जूस होता है जो कि ताड़ के पेड़ से निकलता है, यानी कि जो पाम ट्री होता है ना उसको ताड़ बोलते हैं, बहुत ऊंचा पेड़ होता है, उससे जो एक स्वीट जो उसका जूस निकलता है फ्रेश, वो जो होता है बहुत हेल्दी होता है। और आदिवासी जो है उन्हें दुर्बल किशोरों यानी जो बच्चे हैं और गर्भवती यानी प्रेग्नेंट लेडी है महिलाओं के लिए बहुत ही लाभदायक हुआ। और नीरा पर कार्य करने के लिए कमला सोहनी को राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया गया।